कैसे आप सब, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि अगर आप सऊदी अरब में कार rent पर लेना चाहते हैं उसका प्रोसेस क्या होता है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगता है और किस तरह से आप कार यहाँ पे rent पर ले सकते हैं। अगर आपको एक दिन के लिए चाहिए तब भी मिल सकता है, एक हफ्ते के लिए चाहिए तब भी मिल सकता है और एक महीने के लिए चाहिए तब भी मिल सकता है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सऊदी अरब में ज़्यादातर लोग कार rent पर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर बाहर से आए हुए लोग होते हैं जो काम करते हैं यहाँ पे, उनको कुछ ही समय के लिए ज़रूरत पड़ता है तो वो कार rent पर ले लेते हैं। तो उसका प्रोसेस क्या होता है तो आज मैं इसी बारे में आपको बताने वाला हूँ। कार rent पर लेने के लिए आपको जो डॉक्यूमेंट चाहिए होगा, सबसे पहले आपको एक वैलिड इकामा चाहिए होगा। चाहे आप किसी भी प्रोफेशन के हों, आप जो भी काम करते हो उससे मतलब नहीं है, आपका इकामा वैलिड होना चाहिए, यानी कि एक्सपायर नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज़, आपके पास एक ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए जिसमें कोई वायलेशन नहीं हुआ हो, यानी कि आपने अगर कोई वायलेशन किया है तो उसका अगर आपको पेनाल्टी भरना है तो उसको आप भर दीजिए, क्योंकि बिना भरे आपको कार rent पे नहीं मिलेगा। यही दो डॉक्यूमेंट चाहिए होगा आपको। इसके बाद सीधे carrental ऑफिस में जाना है। वहाँ पे जाने के बाद क्या प्रोसेस होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वहाँ पे जाने के बाद आपको इकामा देना होगा, अपना ड्राइविंग लाइसेंस देना होगा। ड्राइविंग लाइसेंस देने के बाद carrental ऑफिस आपका ड्राइविंग लाइसेंस ज़रूर ऑफिस में भेजेगा, जो जो कि यहाँ का ट्रैफिक डिपार्टमेंट होता है। तो वहाँ पे भेजने के बाद ट्रैफिक डिपार्टमेंट आपके लाइसेंस को वेरीफाई करेगा कि आपने कोई वायलेशन तो नहीं किया है। कोई मेजर वायलेशन अगर आपने किया है तो हो सकता है आपको कार rent पर ना मिले। तो मरूर ऑफिस में अगर आपका लाइसेंस वेरीफाई होने के बाद वापस आएगा तो फिर अगर आपका सब कुछ सही हुआ तो फिर वो आपको कार rent पर दे देगा। उसके बाद आपको इंस्पेक्शन करना है उसमें कि कार में कोई गड़बड़ी तो नहीं है। वो आपको बताएगा कि कार में ये ये डैमेज है, अगर इससे ज़्यादा डैमेज करके आप लाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा, वो सब कुछ आपको बताएगा। तो आप इंस्पेक्शन करके उसको अच्छे से वीडियो बना लें और वीडियो बनाने के बाद आप कार अपने साथ लाएं और उसको हिफाजत से रखें, क्योंकि अगर आप स्क्रैच भी करेंगे तब भी उसका चार्ज कटेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये, ये इन्फॉर्मेशन समझ में आ गया होगा कि किस तरह से कार rent पर लेना है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।